इन सब के बीच में खबर ये भी है कि एक बार फिर से बिलबिला रहा है पाकिस्तान जानते हैं क्यों कश्मीरी अलगाबादियों पर अक्शन को लेकर ये खबर है NIA और E-D के अक्शन से भड़क गया है पाकिस्तान भारत के हिलाफ जेर तो उकल ली रहा है लेकिन जब-जब कारवाई होती है शिकंजा कसता है तो बिलबिलाता भी है पाकिसानी विदेश कारवाईले ने प्रेस कांफरेंस कर भारत की निंदा की है पाकिसानी विदेश कारवाईले ने कारवाई को अवैद बताया है कह रही है की illegal ये action है कश्मीर में भारत की कारवाईयों का कोई असर होगा नहीं ये भी बड़ी बात कही है साथी साथ भारत की कारवाईयों का विफल होना तै है ये भी दावा कर दिया है एक बार फिर से पाकिस्तान बिलबिलाया है और बड़ी बाते बोली है कश्मीरी अलगावादियों पर एक्शन को लेकर पाकिस्तान बिलबिला गया है और ये कह रहा है कि भारत की जो कारवाई है उनका विफल होना टैय है ये वर समझेगा कि वो काम्याब हो जाएंगे एनाईय और एडी के आक्शन से दरसल भड़क गया है पाकिस्तान जहांपर कश्मीरी में अलगावादियों पर एक्शन और एनाईय और एडी के टीम ने ये जो सहीव तो अपरेशन चलाया है उसके बाद पाकिस्तान नसर्थ विलबिलाया बलकि ये भी कह दिया कि जिस तरीक कारवाई को अवैध बता दिया कहा इलीगल ये अक्शन है एनाईय और एडी जब अपना काम करते हुए कश्मीरी अलगावादियों पर एक्शन या फिर जांच का शिकंचा कसा ऐसे में पाकिस्तानी विदेश कारयाले की तरफ से प्रेस कॉन्फरेंस की गई और अब कहा कि इन कारवाईयों का जो कश्मीर में कारवाई हो रही है इसका असर पाकिस्तान पर कुछ नहीं पढ़ने वाला है भारत की कारवाईयों का विदेश कारयाले की तरफ से ये प्रेस कॉन्फरेंस गुई जिसमें ना सिर्फ कट्टर प्रतिद्वन्दी कट्टर विरोधी बताय कि इस तरह की कारवाई का कोई भी असर पाकिस्तान पर नहीं होगा। आप उल्टे सीदे बयान भी दे रहा है और कह रहा है पाकिस्तान की भारत की कारवाईयों के जो आक्शन है ये पूरी तरह से विफल साबित होंगे।